Hey everyone, welcome back to NK Biology class. I'm your educator Nikita Kargeti. If you are new to this channel, don't forget to like, comment, share and subscribe. So today we talk about euglenoids. कल हमने पढ़ा था आपका किंगडम प्रोटिस्टा के अंदर क्राइसोफाइट्स एंड डाइनोफ्लैजिलेट्स के बारे में। आज हम उसी के अंडर पढ़ने वाले हैं यूग्लेनॉइड्स के बारे में। सो फर्स्ट ऑफ ऑल हम इसका स्ट्रक्चर देख के समझते हैं कि क्या चीज़ है। सो, आप यहाँ पे स्ट्रक्चर देख रहे होंगे। सो स्ट्रक्चर में सबसे पहले तो आपको यहाँ पे ये स्ट्रक्चर दिख रहा है। ये स्ट्रक्चर क्या है? ये स्ट्रक्चर है कि आपका इसका नाम है फोटो रिसेप्टर। फोटो का मीन्स क्या हुआ? लाइट, लाइट से रिलेटेड है। सो, ये क्या करता है? फोटो रिसेप्टर में क्या एबिलिटी होती है? टू सेंस दी लाइट. इसके अंदर एबिलिटी होती है लाइट को सेंस करने की। इसके आउटर कवरिंग क्या होती है? इसके आउटर कवरिंग होती है पिगमेंट शील्ड की। पिगमेंट क्या होता है? क्लोरोफिल ए एंड बी। ये पिगमेंट शील्ड क्या करते हैं? लाइट को एब्जॉर्ब करते हैं एंड फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस करते हैं। सो, आप यहाँ पे एक चीज़ और समझ चुके हैं कि यूग्लेनॉइड्स क्या कर रहे हैं, फोटोसिंथेसिस कर रहे हैं। अब देखिए, अब पॉइंट आया कि आ, ये कवरिंग क्या कहलाई, ये वाली कवरिंग, ये कवरिंग को हम क्या कहते हैं? सो, इस कवरिंग को हम कहते हैं पेलिक। इस कवरिंग को हम क्या कहते हैं? इस कवरिंग को हम कहते हैं पेलिक, क्योंकि इसमें क्या होती है, सेल वॉल प्रेजेंट नहीं होती है। इसमें क्या होती है, सिर्फ पेलिक होती है, जो कि उसकी आउटर कवरिंग होती है। सेल वॉल इसमें नहीं पाई जाती है, आउटर कवरिंग पेलिक की होती है, जो कि इसको फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करती है। एंड इस ये यहाँ पे क्या करते हैं, यहाँ पे क्या होता है, स्टोरेज का काम होता है, मतलब कि फूड स्टोर होता है। और जहाँ पे फूड स्टोर हो रहा है उसको हम क्या कह रहे हैं, पैरामाइलम, पैरामाइलम कहते हैं इसे हम, पैरामाइलम। सो ये थी इसके स्ट्रक्चर के बारे में डिटेल। एंड जो इसका आउट ये वाला स्ट्रक्चर दिख रहा है, ये वाला, ये स्ट्रक्चर क्या है, माउथ है, जो इसकी क्या कहलाती है, ओपनिंग कहलाती है, जिसको हम क्या कह रहे हैं, साइटोस्टोम कह रहे हैं। उसकी इसको क्या कह रहे हैं, साइटोस्टोम कह रहे हैं। साइटो मीन्स होता है सेल। सो, ये था आपका यूग्लेनॉइड्स के स्ट्रक्चर से रिलेटेड। आप देखते हैं इसके पॉइंट्स क्या क्या हैं। सो, पॉइंट्स क्या क्या हैं, ये क्या क्या होती है, mainly fresh and stagnant water में पाई जाती हैं। ये कनेक्टिंग लिंक होता है प्लांट्स एंड एनिमल का। उसके बाद मैंने आपको अभी बताया था कि सेल वॉल नहीं होती है। क्या होती है, आउटर कवरिंग होती है पेलिक की, जो उसे क्या प्रोवाइड करती है, फ्लेक्सिबिलिटी प्रोवाइड करती है। इसमें टू फ्लैजिला होती हैं, एक शॉर्ट होती है और एक लॉन्ग होती है। मोड ऑफ न्यूट्रिशन इसका मिक्सोट्रॉप्स होता है। तो मैंने आपको बताया कि इसमें क्या है, फोटो रिसेप्टर्स हैं। तो फोटो रिसेप्टर का मतलब क्या है कि सनलाइट की प्रेजेंट में क्या करेगी, फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस करेगी। तो फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस जो करते हैं उनको क्या कहते हैं हम, ऑटोट्रॉप्स। क्यों? क्योंकि वो अपना खाना खुद बना रहे हैं। अब होगा क्या, जब ये क्या होगी, वाटर के अपर सरफेस में होगी जहाँ पे सनलाइट आ रही है, तो वहाँ पे क्या होगा, ये करेगी फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस। बट ये जब डीप वाटर में होगी तब क्या होगा, तब क्या करेगी, क्योंकि सनलाइट नहीं पहुँच रही है वहाँ, तब उस टाइम पे ये फोटोसिंथेसिस नहीं करेगी। ये क्या है अभी तक ऑटोट्रॉप्स है, क्योंकि ये अपर सरफेस में थी वाटर के। जब ये डीप में चले जा रही तब क्या करेगी, हेट्रोट्रॉप्स की तरफ करेगी, मीन्स दूसरों पे डिपेंड रहेगी। इसीलिए इसमें दोनों प्रोसेस हो रही है, ऑटोट्रॉपिक भी हो रही है, हेट्रोट्रॉपिक भी हो रही है, इसीलिए हम इसको क्या कह रहे हैं, मिक्सोट्रॉप्स। एंड एग्जाम्पल है इसका यूग्लीना। सो ये थी डिटेल अबाउट यूग्लिनॉइड्स। अब हम देखते हैं इससे आगे स्लाइम मोड्स के बारे में। ये स्ट्रक्चर है स्लाइम मोड का, ये वाला स्ट्रक्चर। अब देखो स्लाइम, स्लाइम मीन्स क्या होता है, इसके नेम से ही पता चल जा रहा है स्लाइम मीन्स क्या होता है, चिपचिपा। सो ये ऐसी एरिया में पाए जाएँगे जहाँ पे क्या हो, मॉइस्चर हो। सो हम इनका, हम कह सकते हैं इनका हैबिटेट कहाँ होगा, ऐसा हैबिटेट होगा जहाँ पे क्या होगा, मॉइस्चर होगा। मोड ऑफ न्यूट्रिशन इनका क्या होता है, सेप्रोट्रॉपिक। सेप्रोट्रॉपिक का मतलब क्या हुआ कि ये क्या करेंगे, डेड एंड डिके ऑर्गेनिज्म पे फीड करेंगे। अब देखिए, अगर आप, मैं बात करती हूँ कि कोई आ, हमने डेड डिकेइंग लीव्स हैं, हमने उनको एक ऐसी एरिया में इकट्ठा करके रख दिया जहाँ पे क्या हो, मॉइस्चर हो, तो वहाँ पे स्लाइम मोल्ड्स ईजीली ग्रो कर लेगा। ओके, then हम बात करते हैं प्लाज्मोडियम की, कि प्लाज्मोडियम क्या होता है। सो ये समझ लीजिए, ये है आपका स्लाइम मोल्ड का बेस, स्लाइम मोल्ड का बेस, ये इसका बेस है। तो ये जो बेस होता है, इसी बेस को हम क्या कहते हैं, प्लाज्मोडियम कहते हैं। ये जो थैलॉइड स्ट्रक्चर दिख रहा है आपको, यही क्या कहलाता है, इसका बेस कहलाता है। आप इस तरीके का स्ट्रक्चर समझ लीजिए। ये इसकी फ्रूटिंग बॉडी हुई, एंड ये जो ये वाला स्ट्रक्चर, ये वाला, ये थैलॉइड स्ट्रक्चर क्या कहलाया आपका, प्लाज्मोडियम कहलाया। और ये जो स्लाइम मोल्ड्स है, ये किस टाइम पे ग्रो कर रहा है, इन फेवरेबल कंडीशन। जब कंडीशन उसके फेवरेबल हो, मतलब कि वहाँ पे क्या हो, बहुत अच्छी खासे अमाउंट में मॉइस्चर हो। बट अगर हम कहें कि अनफेवरेबल कंडीशन की बात आती है तब क्या होगा, कंडीशन क्या हो, अनफेवरेबल हो, तब क्या होगा। सो, जब कंडीशन अनफेवरेबल हो, सो, मतलब कि कंडीशन क्या हो, ड्राई हो, अनफेवरेबल कंडीशन हो, तो प्लाज्मोडियम, ये इस ये है आपका प्लाज्मोडियम। सो इसके ऊपर ये क्या मैंने बात करी अभी फ्रूटिंग बॉडी की, ये ग्रो कर रही है, राइट। सो ये फ्रूटिंग बॉडी के अंदर क्या होते हैं, ये स्टोर करती है अपने अंदर स्पोर्स को, ये फ्रूटिंग बॉडी अपने अंदर स्पोर्स को स्टोर करती है। सो, ये फ्रूटिंग बॉडी ने अपने अंदर स्टोर किया है। अब क्या है, अभी कंडीशन अनफेवरेबल है, ड्राई कंडीशन है। सो, जब कंडीशन उसके फेवर में आ जाएगी तब क्या होगी, मियोसिस की प्रोसेस होगी एंड then ये जो फ्रूटिंग बॉडी है ये ब्रेक डाउन हो जाएगी और यहाँ से क्या निकलेंगे, स्पोर्स निकलने स्टार्ट हो जाएंगे। सो, उसके बाद ये स्पोर्स जब निकले तो क्या होगा कि वहाँ पे जर्मिनेशन स्टार्ट हो जाएगा। सो, आप यहाँ पे देख रहे हैं, यहाँ पे सारी डिटेल दी गई है कि कंडीशन ड्राई है, then meiosis हुई, फ्रूटिंग बॉडी ब्रेक डाउन होकर इसमें से क्या निकले, यहाँ से स्पोर्स निकले, यहाँ पे जर्मिनेशन स्टार्ट हुआ। Then germination के बाद यहाँ पे क्या है, फ्यूज़न भी हो सकता है। सो इसमें क्या हुआ, आ, उसके बाद ये डेवलप जर्मिनेशन के बाद ये अच्छे से डेवलप हुए। Then इसके बाद यहाँ पे फ्यूज़न स्टार्ट हुआ, टू फ्ले-, फ्लैजिलेट्स यहाँ पे क्या कर रहे हैं, फ्यूज़ कर रहे हैं। सो, फर्टिलाइजेशन की प्रोसेस हुई तो क्या होगा, यहाँ पे जाइगोट होगा एंड दोबारा से वही प्रोसेस दोबारा हो जाएगी। सो, जब कंडीशन क्या हो, अनफेवरेबल हो, तब क्या होगा, Plasmodium differentiates from the fruiting body, कहाँ पे किस में हो जाएगी, वो फ्रूटिंग बॉडी में हो जाएंगी। Bearing spore and their tip, वहाँ पे क्या करेंगी, स्पोर्स को बियर करेंगी उसकी टिप में। These spore can survive for very long under the adverse condition, have a true wall. क्या होगी, एक ट्रू वॉल होगी जो हम इस फ्रूटिंग बॉडी की बात कर रहे हैं, जिससे क्या होगी, जो जैसी भी कंडीशन होगी ये सर्वाइव कर लेंगे। सो, ये था डिटेल आपके स्लाइम मोल्ड्स के बारे में। अब हम बात करेंगे प्रोटोजोन्स के बारे में। अभी तक हमने पढ़ लिया यूग्लेनॉइड्स के बारे में, जिसमें हमने देखा कि यूग्लेनॉइड्स क्या थे, ये wat-, mainly water and stagnant water में पाए जाते हैं एंड किसके बीच का लिंक होता है, प्लांट्स एंड एनिमल का। इसमें सेल वॉल नहीं पाई जाती है। आ, इसकी जो आउटर कवरिंग होती है वो पेलिक की होती है। ये सारी चीज़ें हमने देखी थी। उसके बाद हमने देखा था स्लाइम मोल्ड्स में कि ये क्या होता है, स्लाइम का मतलब ही चिपचिपा है, तो ऐसे एरिया में होंगे जहाँ पे मॉइस्चर होगा। मोड ऑफ न्यूट्रिशन का क्या होता है, सेप्रोट्रॉपिक होता है, डेड डिकिंग ऑर्गेनिज्म पे ये फीड करते हैं।
अब बात करते हैं प्रोटोजोन्स की कि प्रोटोजोन्स क्या होते हैं। ये यूनिसेल्यूलर होते हैं एंड हम कह सकते हैं कि क्या होते हैं कि primitive relative of animals means आप देख रहे हैं कि हमने बात करी प्रोटोजोन्स की जो क्या है यूनिसेल्यूलर हैं। ये क्या है, इनके जो आप अगर अभी इनके टाइप्स देखेंगे डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के, तब आपको समझ में आएगा कि क्या आ, क्या होते हैं प्रोटोजोन्स। और इनका जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन होता है वो हेट्रोट्रॉप्स होता है। हेट्रोट्रॉप्स में भी ये प्रीडेटर भी हो सकते हैं एंड पैरासिटिक भी। प्रीडेटर क्या होते हैं, जो प्री पर फीड करें, मतलब कि अपने शिकार, जो शिकारी होते हैं। एंड पैरासाइट्स क्या होते हैं, पैरासाइट्स जो लिविंग ऑर्गेनिज्म को बिना किल किए उससे क्या करते हैं, फूड लेते हैं, वो पैरासाइट्स कहलाते हैं। सो अब हम इनके टाइप्स देखते हैं। पहला है एमोबॉइड्स प्रोटोजोन। एमोबॉइड्स प्रोटोजोन्स का मतलब, एमोबॉइड्स का मतलब क्या आ गया, अमीबा से आ गया, तो इनका स्ट्रक्चर कुछ अमीबा की तरह होगा ऐसा। सो, यहाँ पे क्या होगा आप देखिए, एमोबॉइड्स का जो नेम आ रहा है अमीबा आ रहा है। सो सबसे पहले हम एक इसमें हम ये देखेंगे कि अमीबा का फुल नेम क्या होगा, फुल नेम क्या होता है अमीबा का। तो अमीबा का फुल नेम क्या है, एंटामोबा हिस्टोलाइटिका। ये क्या करते हैं, आ, ये कहाँ पाए जाते हैं, पहली बात तो ये है कि ये कहाँ पाए जाते हैं। ये पाए जाते हैं आपके इंसेंटाइन में। इंसेंटाइन में पाए जाने के कारण ये क्या करते हैं, डिजीज़ कॉज करते हैं ह्यूमंस में। ह्यूमंस में डिजीज़ कौन कॉज करते हैं, यही कॉज करते हैं। और उस डिजीज़ का नाम क्या है कि जो आपके एन एंटामोबा हिस, हिस्टोलिका है, ये इंस्टेंटाइन में पाए जाते हैं। क्यों? क्योंकि एंटा एंटा का मतलब हम कह रहे हैं कि एंथेरिक से ले रहे हैं, एंथेरिक का मतलब होता है इंस्टेंटाइन। सो ये उन प्रोटोजोन्स की बात कर रहे हैं जो हमारे इंसेंटाइन में डिजीज़ कॉज करते हैं। और उस डिजीज़ का नाम क्या है, उस डिजीज़ का नाम है अमीबोएसिस। ये क्या है, ये डिजीज़ है जो कि हमारे इंसेंटाइन में आ, होती है, जो कि क्या कौन कॉज करते हैं, ये प्रोटोजोन्स कौन करते हैं, कॉज करते हैं। So presence of pseudopodia, pseudopodia मैंने आपको बताया था कि लोकोमोशन बताया था, स्यूडोपोडिया भी बताया था, सिलिका भी बताया था। तो अमोबियो प्रोटोजोन्स में क्या होता है, लोकोमोशन कैसा होता है, स्यूडोपोडिया से होता है। स्यूडोपोडिया का मतलब क्या बताया था मैंने आपको कि वो क्या करेंगे, साइटो साइटोप्लाज्मिक एक्सटेंशन की हेल्प से मूव करेंगे। उसके बाद इसमें क्या होती है? सिलिका होती है, सिलिका की शेल होती है, ठीक है। और कुछ क्या होता है, पैरा पैरासाइट्स होते हैं। एंड हमने इसके बारे में देख लिया कि ये क्या करते हैं, ह्यूमन के इंटेस्टाइन में डिजीज़ कॉज करते हैं, जिसका नाम है अमोबी अमोबिएसिस। सो ये थी डिटेल आपकी आ, पहले प्रोटोजोन के बारे में, जिसका नाम है अमोबिया अमोबियो अमेबॉइड्स। अमेबॉइड्स का मतलब ये किस तरीके का स्ट्रक्चर होगा, इसका अमीबा की तरह स्ट्रक्चर होगा। ये देखिए यहाँ पे लिखा भी है शूडोपोडिया, जिसकी हेल्प से ये करेंगे लोकोमोशन करेंगे। अब इसके बाद बात करते हैं फ्लैजिलेटेड प्रोटोजोन्स के बारे में, कि जिनमें क्या हो, फ्लैजिलेटेड का मतलब जिसमें क्या हो, फ्लैजिला हो। सो, अगर फ्लैजिला होगी तो लोकोमोशन भी किसकी हेल्प से होगा, फ्लैजिला की हेल्प से होगा। और ये क्या होंगे, ये फ्री फ्री लिविंग होंगे, मतलब फ्रीली रहते होंगे और पैरासिटिक होंगे। ट्रिप्टोजोमा कॉज स्लीपिंग सिकनेस। अब इसके बारे में बताते हैं। ट्रिप्सो ट्रिप्टोजोमा क्या होता है, ये क्या करते हैं, ये एक अफ्रीकन स्लीपिंग सिकनेस होती है। मीन्स ये क्या करते हैं, ये जो फ्लैजिलेट प्रोटोजोन्स होते हैं, ये क्या डिजीज़ कॉज करते हैं कि स्लीपिंग सिकनेस इसमें बढ़ जाती है। जो आपका आपका नर्वस सिस्टम है उसको ये डिस्ट्रॉय कर देते हैं। कौन, अगर क्वेश्चन आते हैं कि आपके नर्वस सिस्टम को कौन डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, तो वो कौन है, फ्लैजिलेट प्रोटोजोन्स। फ्लैजिलेट प्रोटोजोन्स आपके नर्वस सिस्टम को डिस्ट्रॉय कर देते हैं, जिससे क्या होती है कि आपको स्लीपिंग सिकनेस आती है, जिसको हम क्या कह रहे हैं, ट्रिप ट्रिप्टेनोजोमा। अब फ्लैजिलेट्स प्रोटोजोन्स के बाद आता है सिलिएटेड प्रोटोजोन्स। सीलिया, सीलिया मैंने आपको बताया था, सीलिया क्या होता है, जो कि क्या हो, एक ही डायरेक्शन की तरफ मूव करे, और उसका मैंने एग्जांपल भी बताया था, क्या था, पैरामीशियम। सो ये इनकी बॉडी क्या होगी, एक ही डायरेक्शन की तरफ मूव करेगी। तो सीलिया किस चीज़ में हेल्प करता है, लोकोमोशन में। और इसका जो मोड ऑफ न्यूट्रिशन है क्या है, उसको क्या है, न्यूट्रिशन में भी हेल्प करता है, ठीक है। सो ये क्या था आपके सिलिएटेड प्रोटोजोन्स, जिसमें हम एग्जांपल ले रहे हैं आपके पैरामीशियम का। सिलिएटेड प्रोटोजोन्स में ही फिर आता है स्पोरोजोन्स प्रोटोजोन्स। सो ये क्या करते हैं, स्पोरो का मतलब क्या हुआ, ये किसकी बात कर रहे हैं, स्पोर्स की। सो, यहाँ पे क्या होगा, स्पो ये क्या होंगे, स्पोर्स बियरिंग होंगे। ये प्रोटोजोन्स क्या करेंगे, स्पोर्स बियर करते होंगे, जिसका एग्जाम एग्जाम्पल है प्लाज्मोडियम। ये क्या कॉज करते हैं, इट कॉज मलेरिया। मलेरिया कौन कॉज कर रहा है, स्पोरोजोन्स। प्रो, स्पोरोजोन्स प्रोटोजोन्स क्या कर रहे हैं, मलेरिया कॉज कर रहे हैं। सो, ये थी डिटेल अबाउट प्रोटोजोन्स, जिसमें हमने देखा कि प्रोटोजोन्स क्या होता है, यूनिसेल्यूलर होते हैं। एंड uh, हमने इसमें देखा कि इसके कुछ टाइप्स देखे कि अमो अमोबॉइड प्रोटोजोन्स देखे, फ्लैजिलेट प्रोटोजोन्स देखे, सिलिएटेड प्रोटोजोन्स एंड स्पोरो स्पोरोजोन्स देखे, जिसमें हमने देखा कि सब आ, सब क्या है, अलग अलग टाइप की डिजीज़ कॉज कर रहे हैं। फिर हमने स्लाइम मोड्स के बारे में देखा था कि स्लाइम मोड्स स्लाइम मोड्स का क्या देखा था, स्लाइम मोड्स में क्या था कि इसका कैरेक्टरिस्टिक देखा था कि ये कैसे होते हैं, चिपचिपे होते हैं। सो स्टूडेंट्स, आज का टॉपिक यहीं पे ख़त्म होता है, kingdom Protista. Thank you so much for watching. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी होगी तो don't forget to like, comment, share and subscribe. Thank you.